बिहार में अवैध बालू खनन बहुत बड़ा मुद्दा रहा है और इसको लेकर तमाम जाच एजेंसिया बीते सालों में लगातार कारवाई करती रही है इस वक्त हम पटना में मौझूद है जहां इंकम टैक्स की एक बड़ी रेड चल रही है और ये रेड चल रही है जेड ब्राट्सन कंपनी से जुड़ा ये मामला बताया जा रहा है जिन पर तमाम जो टैक्स चोरी के आरोप हैं वो लगे हुए हैं ब्राट्सन कंपनी को बिहार में बालू खनन का जिम्मा मिला हुआ था लेकिन बीते सालों में ब्राट्सन कंपनी पर तमाम तरह के आरोप लगे रहे हैं 2018 में भी ब्रॉट्सन कम्पनी पर इंकम टैक्स की छापे मारी हुई थी तब उनके मालिक सुभाश यादो के कई ठीकानों पर ये रेट चली थी और उस वक्त इसे लालू परिवार से जोड़ा गया था 2021 में ही जो ब्रॉट्सन कम्पनी के निदेशक है अशोक गुपता उनके उपर पुलिस ने कई FIR दर्ज की और ये FIR बालू चोरी के थे आज इसके बाद ब्रॉट्सन कम्पनी ने बिहार के कई जिलों में बालू खनन से हाथ खड़े कर लिये तब ये जानकारी सामने आई कि दरसल ब्रॉट्सन कम्पनी पर करोडों रुपया बिहार सरकार का बकाया है और फिर बिहार सरकार ने ये पैसा वसूलने का आदेश जारी किया कम्पनी के जो निदेशक हैं उनका रुत्बा किस कदर है इससे समझने के लिए 2021 दिसंबर का ये वीडियो भी हम आपको दिखा रहे हैं जिसमें उस समय बिहार सरकार के मंतरी और तमाम जो नेता हैं वो लाइन लगा कर जीवन गुपता के जनम दिन पर केक खाने के लिए ल से लगातार वैद बालू खनन में जुड़े रहने और बालू चोरी के साथी टैक्स चोरी के भी आरोप लगते रहे हैं और आज ग्रट्सन कम्पनी पर एक बड़ा एक्शन हुआ है जब राधा चरणशा जो की जेडियू की एमिलसी हैं वो भी इस कम्पनी से जुड़े उनके ठिकानों पर भी छापे मारी चल रही है लेकिन ऐसे में सवाल यही खड़ा हो रहा है कि जो कम्पनी इतनी दागदार रही है बीते सालों में उस पर इतनी कारवाई हुई है आखिर लगातार उसे बिहार में बालू खनन की जिम्मधारी क्यों दी जाती रही ये किसी एक पार्टी से जुड़े हुए लोग नहीं है तमाम राजनितिक दलों का इन्हें शेह मिला हुआ नजर आता है और सरकार भी जो कारवाई इन पर बीते सालों में करती नजर आई है वो सिर्फ धकोसला साबित होता दिखा है और आज केंदुरी जांच एजंसी इंकम टैक् प्रॉट्सन कंपनी से जुड़े तमाम लोगों पर जो रेड की है उसमें कर्चोरी का एक बड़ा मामला सामने आ रहा है उतकरश कुमार सिंग पतना